आज मैं टॉपिक लाया हूँ उत्तल लेंस के सामने विभिन्न स्थितियों पर रखे वस्तु का प्रतिबिंब। विभिन्न स्थितियों का मतलब कि जैसे अनंत पर, अनंत और टू एफ के बीच, टू एफ, एफ और टू एफ के बीच, एफ पर और एफ और pole के बीच में अगर कोई वस्तु रखी गई है तो उसका प्रतिबिंब कैसे बनेगा उसको हम लोग देखेंगे। तो शुरुआत हम लोग करेंगे, सबसे पहले मान लेते हैं वस्तु अनंत पर स्थित है, ठीक है। तो अनंत पर रखी वस्तु का प्रतिबिंब बनना, देखिए अनंत से आने वाली प्रकाश की किरणों को समांतर माना गया है, तो समान मुख्य अक्ष के समांतर आने वाली प्रकाश की किरणें अपवर्तन के पश्चात, ये उत्तल लेंस से अपवर्तन के पश्चात फोकस से होकर गुजरेंगी। तो किस प्रकार से गुजरेंगी इसको हम लोग खींच खींच देते हैं। हाँ, यहाँ पर देख रहे हैं अपवर्तन के पश्चात प्रकाश की किरणें द्वितीय फोकस से होती हुई निकल रही हैं। तो वस्तु द्वितीय फोकस पर यानी इसी फोकस पर ही बनेगा, यानी कि पॉइंटेड होगा, बिंदुवत प्रतिबिंब बनेगा। इसी का दूसरा स्थिति ये हो सकता है, जैसे मान लेते हैं प्रकाश की किरण इस तरह से आपतित हो रही है, pole से होते हुए सीधे निकल गई। दूसरा जो है फोकस से जब प्रकाश की किरण आएगी तो अपवर्तन के पश्चात वह समांतर हो जाएगी, प्रतिबिंब द्वितीय फोकस में बन रहा है, उल्टा बनेगा, छोटा बनेगा और द्वितीय फोकस पर बनेगा। दूसरा है अनंत और टू एफ के बीच रखे वस्तु का प्रतिबिंब। देखिए अनंत और टू एफ के बीच ये, ये वस्तु है, तो इसका प्रतिबिंब कैसे बनेगा? सबसे पहले मुख्य अक्ष के समांतर प्रकाश की किरण, ठीक, मुख्य अक्ष के समांतर अपवर्तित होकर के द्वितीय फोकस होकर गुजर जाएगी। और दूसरा pole से होते ही रेखा खींचेंगे तो ये क्या कर रही है, इस वाले को F2 और 2F2 के बीच में काट रही है। तीसरा स्थिति है कि प्रथम वक्रता केंद्र पर अगर कहीं रखा हुआ है वस्तु तो उसका प्रतिबिंब कैसे बनेगा? मुख्य अक्ष के समांतर प्रकाश की किरण अपवर्तन के पश्चात द्वितीय फोकस होकर गुजरेगी और दूसरा हम यहां से मुख्य प्रकाश के केंद्र से होते हुए खींचेंगे।
तो यहाँ पर हम देख रहे हैं टू एफ वन पर रखी वस्तु का प्रतिबिंब जो बना हुआ है वो टू एफ टू पर यानी कि द्वितीय वक्रता केंद्र पर बन रहा है और उसकी लंबाई वस्तु की लंबाई के बराबर ही है। अगली स्थिति है कि वस्तु टू एफ और एफ के बीच, टू एफ और एफ के बीच में है तो प्रतिबिंब कैसे बनेगा? पहले मुख्य अक्ष के समांतर और द्वितीय फोकस होकर गुजरेगी और दूसरा किरण प्रकाशिक केंद्र से होते हुए गुजरेगी। तो इस बार जो प्रतिबिंब बना वो वस्तु से बड़ा उल्टा, ठीक है, और टू एफ और अनंत के बीच में बना। अगली स्थिति है एफ पर रखे वस्तु का, इस बार क्या है, फोकस पर ही वस्तु को रख दिया गया। तो कैसे प्रकाश मुख्य अक्ष के समांतर प्रकाश की किरण यहाँ पर अपवर्तन के पश्चात द्वितीय फोकस होकर गुजरेगी, देखते हैं। ये अपवर्तन के पश्चात ऐसे गई और दूसरा हम प्रकाशिक केंद्र से गुजारेंगे, देखते हैं क्या होता है। इस बार हम देख रहे हैं प्रकाश की किरण जो है जब हम प्रकाशिक केंद्र से गुजारे तो वह पहले वाले किरण के ये समांतर हो गई, यानी कि इसका प्रतिबिंब कहाँ बनेगा, अनंत पर बनेगा। और अंतिम स्थिति है प्रथम फोकस और प्रकाशिक केंद्र के बीच में रखी हुई, प्रथम फोकस और प्रकाशिक केंद्र के बीच में रखी वस्तु का प्रतिबिंब कहाँ बनेगा उसको देखते हैं। पहले तो मुख्य अक्ष के समांतर इस पर डालेंगे, ये द्वितीय फोकस से होकर गुजरेगा, ठीक ऐसे हो गया। अब दूसरा हम प्रकाशिक केंद्र से होकर गुजारेंगे, तो इस बार हम देख रहे हैं ये आगे बढ़े हुए तो कटेगा नहीं, बल्कि क्या होगा, एक दूसरे से दूर हटते जाएंगे। तो इसमें क्या करते हैं ना, इधर ना बढ़ा करके इधर आभासी रूप से हम बढ़ाते हैं आगे और देखते हैं कहाँ कटता है। तो आभासी को हम डॉटेड से दिखाएंगे। तो इस बार देख रहे हैं ना कि चूंकि इधर कटा नहीं तो इधर अब आगे बढ़ा है, तो इधर का जो प्रतिबिंब बनेगा वो तो भाई देखिए कटता तो हम वास्तविक करते, लेकिन यहाँ पर हम मिला रहे हैं तो आभासी होगा। और ये वस्तु से बहुत बड़ा, ये देखिए वस्तु है, इससे बहुत बड़ा उसी की तरफ और आभासी बनेगा, सीधा वस्तु से बड़ा और आभासी बनेगा।